अभी इस वीडियो में हम square root of 676 सीखेंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा देखना। यहाँ पे हम पूरा एकदम अच्छे से बेसिक से समझेंगे। अन्य वीडियो की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पड़ी, वहाँ से विजिट कर लें। अपने दोस्तों को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। देखिए इसका हम क्या करते हैं, प्राइम नंबर से डिवाइड करना शुरू करते हैं। इससे क्या होगा, इसके आपके प्राइम फैक्टर का मल्टीप्लिकेशन आ, आ जाएगा। फिर वहाँ से हम जोड़ा बना के अपना square root निकाल लेते हैं। प्राइम नंबर मैंने यहाँ पे लिख रखे हैं, देखिए two three five seven eleven thirteen seventeen nineteen. तो यहाँ पर देखो टू से डिवाइड करने का अपना ये नियम होता है, यानी इसका यूनिट डिजिट क्या होना चाहिए, सिक्स होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, टू होना चाहिए, फोर या एट, इन पांच में से कोई भी है तो वो आपका टू से कंप्लीट डिवाइड होगा। तो यहाँ पे हमने टू से डिवाइड किया, तो डिवाइड करने का वही सेम तरीका रहता है। एक स्टेप के लिए मैं करके दिखा देता हूँ, बाकी अन्य हम सारे डायरेक्ट स्टेप कर लेंगे। यहाँ पे तीन बार गया, उसके बाद सात लिया, अगेन तीन बार गया, आठ बार गया, जितनी बार गया है इसको यहाँ लिखना है। तो इस प्रक्रिया से आपका क्या हो गया, एक स्टेप कंप्लीट हो गया। अब यही स्टेप बार बार क्या होगा, आपका रिपीट होगा। तो अब देखो ये आपके पास एक नया नंबर, इसको किसकी तरह ट्रीट करना है, एक नए नंबर की तरह ट्रीट करना है। तो अगेन हम देखें इसमें टू का डिवाइड हो रहा है, तो टू का डिवाइड किया कितनी, वन टाइम, उसके बाद सिक्स टाइम, उसके बाद आपका नाइन टाइम, ठीक है। अब ये आपका क्या है, वन सिक्सटी नाइन आ गया। वन सिक्सटी नाइन में आपका किसका डिवाइड होगा, टू का नहीं, थ्री का नहीं, फाइव का नहीं, सेवन का नहीं, इलेवन का नहीं, थर्टीन का कंप्लीट डिवाइड होगा। केवल डिवाइड नहीं, कंप्लीट डिवाइड होना चाहिए, यानी रिमाइंडर जीरो आना चाहिए जब आप डिवाइड करें तो। तो थर्टीन का कितने टाइम डिवाइड होगा, थर्टीन टाइम। ओके, थर्टीन देखिए प्राइम नंबर है तो इसमें खुद का ही जाएगा और कुछ देखना ही नहीं है। तो इसके आपके क्या आगे प्राइम फैक्टर, देखो टू आपका टू टाइम आया है, उसके बाद थर्टीन आपका टू टाइम आया है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या निकालना चाहते हैं, इसका square root निकालना चाहते हैं, प्राइम फैक्टराइजेशन थोड़ी करना था। तो हम इसके लिए देखिए करेंगे बिल्कुल दो दो का जोड़ा बनाते हैं, सेम संख्या का जोड़ा बनता है, दो दो, दो का दो के साथ बनेगा, तेरह का तेरह का साथ बना, ऐसे। ओके, यहाँ से एक संख्या आएगी, मल्टीप्लाई यहाँ से भी एक संख्या आएगी, तो ये कितना आ गया आपका, छब्बीस आ गया। ओके, इसमें दिक्कत थोड़ी है। तो ये मेरे ख्याल से आपको आसान लगा है। तो ये रहता है दोस्तों आपका square root फाइंड करने का तरीका। इसके अलावा हमारे पास एक लॉन्ग डिवीजन मेथड भी है, उसको भी हम काम में लेते हैं, लेकिन उसको हम नॉन परफेक्ट square root के लिए अधिकतर काम में लेते हैं। सपोज करो इसके मल्टीप्लाई में आपका क्या क्या आ जाता, थ्री आ जाता। एक बार कल्पना करके देखें, हालांकि इसका आया नहीं है, तो ये अंडर रूट थ्री आता। फिर अंडर रूट थ्री का हम है जो लॉन्ग डिवीजन मेथड से अपना square root निकालते हैं और इसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका जो आंसर आता है। ओके, तो इसका कितना आ गया आपका, ट्वेंटी सिक्स आ गया। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करना, बिल्कुल फ्री है, कमेंट करें।